जय गुरु जी shukrana गुरु जी। गुरु जी आप जी का अनंतम शुक्राना जो आप शिव पुराण अपने सामने बिठाकर पढ़वा रहे हैं और सुनकर उसे लोगों तक, संगत तक पहुंचाने की कृपा कर रहे हैं। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, वाहे गुरु जी। ओम नमः शिवाय, shukrana गुरु जी। अगला अध्याय। अभी सहस्त्र नाम चल रहे हैं शिव जी के। सुलभ सुव्रत शूरो ब्रह्मवेद निधि निर्धिगा वर्णाश्रम गुरुवर्णी शत्रुजिच्छत्रुतापना। 216। सुलभ नित्य निरंतर चिंतन करने वाले, एक निष्ठ श्रद्धालु भक्त को सुगमता से प्राप्त होने वाले, सुव्रत उत्तम व्रतधारी, शूर शौर्य संपन्न, ब्रह्म वेद निधि ब्रह्मा और वेद के प्रादुर्भाव के स्थान, निधि जगत रूपी रतन के उत्पत्ति स्थान, वर्णाश्रम गुरु वर्णों और आश्रमों के गुरु उपदेष्टा, वर्णी ब्रह्मचारी, शत्रुजित अंधकासुर आदि शत्रुओं को जीतने वाले, शत्रु तापना शत्रुओं को संताप देने वाले, आश्रम क्षपन श्यामो ज्ञानवान चलेश्वर परमाणभूतो दुर्गेय सुपर्णो वायुवाहना। आश्रम सबके विश्राम स्थान, क्षपन जन्म मरण के कष्ट का मूलोच्छेद करने वाले, क्षाम प्रलय काल में प्रजा को क्षीण करने वाले, ज्ञानवान ज्ञानी, अचलेश्वर पर्वतों तथा अथवा स्थावर पदार्थों के स्वामी, परमाणुभूत नित्य सिद्ध प्रमाण रूप, दुर्गेह कठिनता से जानने योग्य, सुपर्ण वेदमय सुंदर पंख वाले, गरुड़ रूप, वायुवाहना अपने भय से वायु को प्रवाहित करने वाले, धनुर्धरो धनुर्वेदो गुण राशि गुणाकर सत्य सत्य परो दीनो धर्मांगो धर्म साधना। धनुर्धर पिनाकधारी, धनुर्वेद धनुर्वेद के ज्ञाता, गुण राशि अनंत कल्याणमय गुणों की राशि, गुणाकर सद्गुणों की खानी, सत्य सत्य स्वरूप, सत्य पर सत्यपरायण, अदीन दीनता से रहित उदार, धर्मांग धर्ममय विग्रह वाले, धर्म साधना धर्म का अनुष्ठान करने वाले। अनंत दृष्टिरानंदो दंडो दमयिता दमः अभिवादो महामायो विश्वकर्म विशारद। अनंत दृष्टि असीमित दृष्टि वाले, आनंद परमानंदमय, दंड दुष्टों को दंड देने वाले अथवा दंड स्वरूप, दमयिता दुर्दांत दानवों का दमन करने वाले, दमः दमन स्वरूप, अभिवाद प्रणाम करने योग्य, महामाय महा मायावियों को भी मोहने वाले महामायावी, विश्व कर्म विशारद संसार की सृष्टि करने में कुशल, वीतरागो विनीतात्मा तपस्वी भूत भावना, उन्मत्त वेश प्रच्छन्नो जित कामो जित प्रिय, वीतराग पूर्णतः विरक्त, विनीतात्मा मन से विनयशील अथवा मन को वश में रखने वाले, तपस्वी तपस्या परायण, भूत भावना संपूर्ण भूतों के उत्पादक एवं रक्षक, उन्मत्त वेश पागलों के समान वेश धारण करने वाले, प्रच्छन्न माया के पर्दे में छिपे हुए, जित काम काम विजयी, अजित प्रिय भगवान विष्णु के प्रेमी, कल्याण प्रकृति कल्प सर्वलोक प्रजापति तरस्वी तारको श्रीमान प्रधान प्रभु रवय। कल्याण प्रकृति कल्याणकारी स्वभाव वाले, कल्प समर्थ, सर्वलोक प्रजाति संपूर्ण लोकों की प्रजा के पालक, तरस्वी वेगशाली, तारक उद्धारक, धीमान विशुद्ध बुद्धि से युक्त, प्रधान सबसे श्रेष्ठ, प्रभु सर्वसमर्थ, अव्यय अविनाशी। लोकपालो अंतर्हितात्मा कल्पादिः कमलेक्षण वेदशास्त्रार्थ तत्वज्ञो नियमो नियताश्रय। लोकपाल समस्त लोकों की रक्षा करने वाले, अंतर्हितात्मा अंतर्यामी आत्मा अथवा अदृश्य स्वरूप वाले, कल्पादि कल्प के आदि कारण, कमलेक्षण कमल के समान नेत्र वाले, वेद शास्त्रार्थ तत्वज्ञ वेदों और शास्त्रों के अर्थ एवं तत्व को जानने वाले, अनियम नियंत्रण रहित, नियत आश्रय सबके सुनिश्चित आश्रय स्थान। चंद्र सूर्य शनि केतुर्व रागो विद्रुम छवि भक्तिवशय परब्रह्म मृगबाणापर्णो नघ। चंद्र चंद्रमा से चंद्रमा रूप से आह्लादकारी, सूर्य सबकी उत्पत्ति हेतु भूत सूर्य, शनि शनैश्चर रूप, केतु केतु नामक ग्रह स्वरूप, वरांग सुंदर शरीर वाले, विद्रुमच्छिविह मूँगे की सी लाल कांति वाले, भक्तिवश्य भक्ति के द्वारा भक्ति के वश में होने वाले, पर ब्रह्मा परमात्मा, मृग बाणा अर्पण मृग रूपधारी यज्ञ पर बाण चलाने वाले, अनघ पाप रहित। अद्रिद्रालयः कान्तः परमात्मा जगद्गुरुः सर्वकर्मालयस्तुष्टो मंगलयो मंगलाव्रतः। अद्रिह कैलाश आदि पर्वत स्वरूप, अद्रालय कैलाश और सुंदर कैलाश और मंदर आदि पर्वतों पर निवास करने वाले, कांतः सबके प्रियतम, परमात्मा परब्रह्म परमेश्वर, जगत गुरु समस्त संसार के गुरु, सर्व कर्मालय संपूर्ण कर्मों के आश्रय स्थान, तुष्ट सदा प्रसन्न, मंगलय मंगलकारी, मंगलाव्रत मंगलकारिणी शक्ति से संयुक्त। महातपा दीर्घतपः स्थविष्ठ स्थविरो ध्रुव अहसंस्तरो व्यापितः प्रमाणम परमं तपः। महातपा महान तपस्वी, दीर्घतपा दीर्घ काल तक तप करने वाले, स्थविष्ठ अत्यंत स्थूल, स्थविरो ध्रुव अति प्राचीन एवं अत्यंत स्थिर। अह संस्तर दिन एवं संवत्सर आदि काल रूप से स्थित अंश काल स्वरूप। व्याप्ति व्यापकता स्वरूप, प्रमाणम प्रत्यक्षी प्रमाण स्वरूप, परमम तपः उत्कृष्ट तपस्या स्वरूप। संवत्सर करो मंत्र प्रत्यय सर्वदर्शन, अजः सर्वेश्वर सिद्धो महारेता महाबल। संवत्सर कर, संवत्सर आदि काल विभाग के उत्पादक। मंत्र प्रत्यय वेद आदि मंत्रों से प्रतीत प्रत्यक्ष होने योग्य। सर्वदर्शन सबके साक्षी, अजः अजन्मा, सर्वेश्वर सबके शासक, सिद्ध सिद्धियों के आश्रय, महारेता श्रेष्ठ वीर वाले, महाबल प्रमद गणों की महती सेना से संपन्न। योगी योग्यो महातेजा सिद्धि सर्वार दीर्घ वरसुव सुमना सत्य सर्व पाप हरो हर। योगी योग्य सुयोग्य योगी, महातेजा महान तेज से संपन्न, सिद्धि समस्त साधनों के फल, सर्वादि सब भूतों के आदिकरण, अग्रह इंद्रियों की ग्रहण शक्ति के अविषय, वसुह सब भूतों के वासस्थान, वसुमना उदार मन वाले, सत्य सत्य स्वरूप, सर्व पाप हरो हर समस्त पापों का अपहरण करने के कारण हर नाम से प्रसिद्ध। सुकीर्ति शोभन श्रीमान वेदांगो वेद विन विन्मुनि भ्राजिष्णु भ्रोजनम भोक्ता लोकनाथो दुराधर। सुकीर्ति शोभना उत्तम कीर्ति से सुशोभित होने वाले, श्रीमान विभूता विभूति स्वरूपा उमा से संपन्न। वेदांग वेद रूप अंगों वाले, वेद विन मुनि वेदों का विचार करने वाले मननशील मुनि, भ्राजिष्णु एक रस प्रकाश स्वरूप, भोजनम ज्ञानियों द्वारा भोगने योग्य अमृत स्वरूप, भोक्ता पुरुष रूप से उपभोग करने वाले, लोकनाथ भगवान विश्वनाथ, दुराधर अजितेंद्रिय पुरुषों द्वारा जिनकी आराधना अत्यंत कठिन है ऐसे। अमृतः शाश्वतः शांतो बाणहस्त प्रतापवान कमंडलो धरो धन्वी अवांगमन सगोचर। अमृत शाश्वत सनातन अमृत स्वरूप, शांत शांतिमय, बाणहस्त प्रतापवान हाथ में बाण धारण करने वाले प्रतापी वीर, कमंडलू धर कमंडलू धारण करने वाले, धन्वी पिनाकधारी, अवांग मनस गोचर मन और वाणी के अविषय। अतीन्द्रियो महामाया सर्वावासश्चतुष्पथ कालयोगी महानादो महोत्साहो महाबल। अतीन्द्रियो महामाय इंद्रियातीत एवं महामायावी। सर्वावासा सबके वासस्थान, चतुष्पथ चारों पुरुषार्थों की सिद्धि के एकमात्र मार्ग, काल योगी प्रलय के समय सबको काल से संयुक्त करने वाले, महानादा गंभीर शब्द करने वाले तथा अथवा अनाहद नाद रूप, महोत्साहो महाबल महान उत्साह और बल से संपन्न।
महाबुद्धिर महावीर्यो भूतचारी पुरंदर निशाचर प्रेतचारी महाशक्तिर महाअद्युति। महाबुद्धि श्रेष्ठ बुद्धि वाले, महावीर्य अनंत पराक्रमी, भूतचारी भूतगणों के साथ विचरने वाले, पुरंदर त्रिपुर संहारक, निशाचर रात्रि में विचरण करने वाले, प्रेतचारी प्रेतों के साथ भ्रमण करने वाले, महाशक्तिर महाद्युति अनंत शक्ति एवं श्रेष्ठ कांति से संपन्न, अनिर्देश्य वपुः श्रीमान सर्वाचार्य मनोगति बहुश्रुतो महामायो नियात्मा ध्रुवो ध्रुव। अनिदृश्य वपुः अनिर्वाचनीय स्वरूप वाले, ऐश्वर्यवान, सबके लिए अविचारे मनोगति वाले, बहुज्ञ अथवा सर्वज्ञ, बड़ी से बड़ी माया भी जिन पर प्रभाव नहीं डाल सकती, ऐसे मन को वश में रखने वाले, ध्रुव नित्य कारण और अध्रुव अनित्य कारण रूप। अभी आगे संस्कृत की जगह मैं हिंदी में इसका उल्लेख कर रही हूँ, अर्थ बता रही हूँ, क्योंकि ये अध्याय बहुत लंबा हो जाएगा कि संस्कृत में बोलने के बाद फिर उसको हिंदी में ट्रांसलेट करना। तीन सौ चौवन नंबर। ओज, प्राण और बल, तेज, शौर्य आदि गुण तथा ज्ञान की दीप्ति को धारण करने वाले, सबके उत्पादक, सबके शासक, नृत्य के प्रेमी, प्रतिदिन तांडव नृत्य करने वाले, प्रकाश स्वरूप, सूर्य आदि को भी प्रकाश देने वाले, ओंकार रूप स्पष्ट अक्षर वाले, ज्ञानवान, ऋक, साम और यजुर्वेद के मंत्र स्वरूप, सबके प्रति समान भाव रखने वाले, संसार सागर से पार होने के लिए नौका रूप युगादि का आरंभ करने वाले तथा चारों युगों को चक्र की तरह घुमाने वाले, गांधीर्य से युक्त नंदी नामक वृषभ पर सवार होने वाले, परमानंद स्वरूप होने से सर्वप्रिय, संपूर्ण विशेषणों से रहित, शिष्ट पुरुषों के इष्ट देव, अनन्य चित्त से निरंतर स्मरण करने वाले भक्तों के लिए सुगमता से प्राप्त होने योग्य, सार तत्व की खोज करने वाले तीर्थ स्वरूप, तीर्थ नामधारी अथवा जिनका नाम भवसागर से पार लगाने वाला है, ऐसे तीर्थ सेवन से अपने स्वरूप का दर्शन कराने वाले अथवा गुरु कृपा से प्रत्यक्ष होने वाले, चरणोदक स्वरूप तीर्थ को देने वाले, जल के निधान समुद्र रूप, उपादान कारण रूप से सब भूतों के आश्रय अथवा जगत रूप प्रपंच के अधिष्ठान, जिनको जीतना कठिन है, ऐसे विजय के अवसर को समझने वाले, अपनी महिमा में स्थित प्रमाणों के ज्ञाता, स्वर्णमय कवच धारण करने वाले श्री हरि स्वरूप, संसार बंधन से सदा के लिए छुड़ा देने वाले, देव समुदाय स्वरूप, संपूर्ण विद्याओं के स्वामी, बिंदु रूप प्रणव के आश्रय, बालक का रूप धारण करने वाले, बल से उन्मत्त ना होने वाले, विकार रहित, दुर्बोध स्वरूप या अगम्य, माया से अपने यथार्थ स्वरूप को छिपाए रखने वाले, संसार की उत्पत्ति के सबसे बड़े साधन, जगत के उपादान और निमित्त कारण, सबके रचयिता, संपूर्ण बंधनों से छुड़ाने वाले, निश्चयात्मक ज्ञान स्वरूप, संपूर्ण जगत की व्यवस्था करने वाले, ध्रुवादी भक्तों को अविचल स्थिति प्रदान कर देने वाले, हिरण्य गर्भ रूप से जगत के आदि में प्रकट होने वाले, श्रेष्ठ वस्तु प्रदान करने वाले अथवा जिज्ञासुओं को गुरु की प्राप्ति कराने वाले, सुंदर स्वरूप वाले, भेद रहित सत्व स्वरूप आत्मा में प्रतिष्ठित वीर शिरोमणि वीरभद्र नामक गणाध्यक्ष वीरासन से बैठने वाले, अखिल ब्रह्मांड स्वरूप, वीरों में श्रेष्ठ विद्वान विज्ञानंद स्वरूप, मस्तक पर गंगा जी को धारण करने वाले, आज्ञा का पालन करने वाले, त्रिशूलधारी, तेजोमयी किरणों से व्याप्त भगवती शिवा के आश्रय, बाल शिखे ऋषि रूप, महान धनुर्धर सूर्य रूप, लौकिक विषयों की चर्चा ना सुनने वाले, आकाशचारी, परम सुंदर, सबके लिए सुंदर आश्रय रूप, सुब्रह्मण्य, ब्राह्मणों के परम हितैषी, अमृत कलश के रक्षक, कुशिक वंशीय इंद्र स्वरूप, प्रकाश किरणों से युक्त, समस्त प्राणियों के लय के स्थान, समस्त कामनाओं को सिद्ध करने वाले, ललाट में तीसरा नेत्र धारण करने वाले, जगत स्वरूप, सार तत्व रूप, संसार चक्र को धारण करने वाले, जिनका दंड कभी व्यर्थ नहीं जाता है ऐसे, उदासीन, स्वर्ण अथवा तेज स्वरूप, ब्रह्म तेज से संपन्न, मोक्ष रूप उत्कृष्ट अर्थ की प्राप्ति कराने वाले, महामायावी, कल्याणप्रद, व्याघ्र के समान भयानक नेत्रों वाले, दीप्ति रूप, ब्रह्म स्वरूप, स्वरलोक में में बंधु के समान सुखद, वाणी के अधिपति, दिन के स्वामी सूर्य रूप, समस्त रसों का शोषण करने वाले, विविध प्रकार से प्रकाश फैलाने वाले, स्वामी कार्तिकेय रूप, सब पर शासन करने वाले सूर्य कुमार यम, अष्टांग योग स्वरूप अथवा ऊर्ध्वलोक में फैली हुई कीर्ति से युक्त, भक्त जनों पर प्रेम रखने वाले, दूसरों पर विजय पाने वाले, कैलाश के स्वामी, कमनीय अथवा कांतिमान, समस्त जगत को उत्पन्न करने वाले, सूर्य रूप नेत्र वाले, विद्वानों में सर्वश्रेष्ठ परम विद्वान, सब प्रकार के भय से रहित, जगत का भरण पोषण करने वाले, जिन्हें कोई रोक नहीं सकता, ऐसे सत्य स्वरूप, सुनिश्चित रूप से कल्याणकारी, जिनके नाम गुण महिमा और स्वरूप के श्रवण तथा कीर्तन परम पावन है, ऐसे सर्वव्यापी होने के कारण दूर की बात भी सुन लेने वाले, भक्तजनों के सब अपराधों को कृपा को पूर्वक सह लेने वाले, ध्यान करने योग्य, चिंतन करने मात्र से बुरे स्वप्नों का नाश करने वाले, संसार सागर से पार उतारने वाले, पापों का नाश करने वाले, जानने के योग्य, जिनके वेग को सहन करना दूसरों के लिए अत्यंत कठिन है, ऐसे संसार बंधन से रहित अथवा अजन्मा, जिनका कोई आदि नहीं है, ऐसे सबके कारण स्वरूप, भूल भूरलोक और भुवरलोक की शोभा, मुकुटधारी देवताओं के स्वामी, जगत के रक्षक, संसार की सृष्टि करने वाले, श्रेष्ठ वीर, सुंदर बाजूबंद धारण करने वाले, प्राणी मात्र को जन्म देने वाले, जन्म लेने वालों के जन्म के मूल कारण, सदा नीति पर प्रसन्न, सदा नीति परायण, सबके स्वामी, मन और इंद्रियों को अत्यंत वश में रखने वाले अथवा वशिष्ठ ऋषि रूप, दृष्टा अथवा कश्यप मुनि रूप, प्रकाशमान अथवा सूर्य रूप, दुष्टों को भय देने वाले, अतिशय भयदायक पराक्रम से युक्त, ओंकार स्वरूप, सत्पुरुषों के मार्ग पर चलने वाले, अन्नमय आदि पाँचों कोशों को अपने भीतर धारण करने के कारण महाकोश रूप, अपरिमित ऐश्वर्य वाले अथवा कुबेर को भी धन देने के कारण महाधनवान, जन्म उत्पादन रूपी कार्य के अध्यक्ष ब्रह्मा, सर्वोत्कृष्ट देवता, समस्त शास्त्रों के पारंगत विद्वान, तत्वम तत्व विदेकात्मा विभुर्वि शव विभूषण ऋषि ब्राह्मण ऐश्वर्य जन्म मृत्यु जरातिक, यथार्थ तत्व रूप, यथार्थ तत्व को पूर्णतः जानने वाले, अद्वितीय आत्मरूप, सर्वत्र व्यापक 505, संपूर्ण जगत को उत्तम गुणों से विभूषित करने वाले, मंत्र दृष्टा ब्रह्मवेता ऐश्वर्य जन्म मृत्यु और जरा से अतीत, पंच महायज्ञों की उत्पत्ति के हेतु विश्वनाथ, निर्मल अभ्युदय की प्राप्ति कराने वाले धर्म रूप, स्वयंभू आदि अंश से रहित, भक्तों के प्रति वात्सल्य स्नेह से युक्त, भक्तजनों के आश्रय, गायत्री मंत्र के प्रेमी, ऊँचे शरीर वाले, संपूर्ण जगत के आवास स्थान, सूर्य रूप, बालक रूप, कैलाश पर्वत पर रमण करने वाले, देवेश्वरों के भी ईश्वर, प्रमद गणों की सुंदर सेना से युक्त तथा देव शत्रुओं का संहार करने वाले, अमोघ संकल्प वाले महर्षि कश्यप कश्यप रूप कश्यप रूप, भूतल को आह्लाद प्रदान करने वाले चंद्रमा रूप, चिंता रहित, अपने ही प्रकाश से प्रकाशित होने वाले सूक्ष्म ज्योति स्वरूप, अपने स्वरूप भूत ज्ञान की प्रभा से प्रकाशित, चंचलता से रहित, पिंगल वर्ण वाले, कपिल वर्ण की दाढ़ी मूछ रखने वाले दुर्वासा मुनि के रूप में अवतीर्ण, ललाट में तृतीय नेत्र धारण करने वाले, तीनों लोक या तीनों वेद जिनके स्वरूप हैं ऐसे, ज्ञान प्रद और श्रेष्ठ नीति वाले, जगत के उत्पादक, संहारकारी, अदिति नंदन भग एवं विवस्वान, योग विद्या में पारंगत, स्वर्ग लोक के स्वामी, कल्याणकारी गुण और नाम वाले, पापनाशक पुण्यजनक दर्शन वाले कर, दर्शन वाले अथवा पुण्य से जिनका दर्शन होता है ऐसे, उत्तम कीर्ति वाले, उद्योगशील, श्रेष्ठ योगी, सद सत्य स्वरूप, नक्षत्रों की माला से अलंकृत आकाश रूप, स्वर्ग के स्वामी, स्वाधिष्ठान चक्र के आश्रय, नित्य शुद्ध एवं पापनाशक, मणिपुर नामक चक्र स्वरूप आकाशचारी, हृदय कमल में स्थित इंद्र रूप शांत स्वरूप हरिहर। हलाहल की विष की गर्मी से उष्णता युक्त समस्त ब्रह्मांड रूपी ग्रह के स्वामी सचिदानंद स्वरूप, समर्थशाली, अनर्थ का नाश करने वाले, अधर्म नाशक, बुद्धि की पहुँच से परे अथवा जानने में ना आने वाले, बहुत से नामों द्वारा पुकारे और सुने जाने वाले, ब्रह्मा जिनके गर्भ शिशु के समान है ऐसे, विश्व ब्रह्मांड प्रलय काल में जिनके गर्भ में रहता है ऐसे। धर्म रूपी वृषभ को उत्पन्न करने के लिए धेनु स्वरूप, धन की प्राप्ति कराने वाले, समस्त संसार का हित चाहने वाले, उत्तम ज्ञान से संपन्न अथवा बुद्ध स्वरूप, कार्तिकेय रूप कल्याणदाता, सुवर्ण के समान गौरव वर्ण वाले तथा तेजस्वी, नाना प्रकार के भूतों के साथ क्रीड़ा करने वाले, नाथ स्वरूप, आसक्ति शून्य, नेत्रों में दृष्टा रूप से विद्यमान, संपूर्ण जगत के प्रति मैत्री भावना रखने वाले मुनि स्वरूप, धन के स्वामी कुबेर, ज्योति स्वरूप ब्रह्मा, सुवर्ण और रत्नों के तेज से प्रकाशित अथवा वसुधा स्वरूप, सूर्य आदि ज्योतियों के प्रकाशक सर्वोत्तम महाज्योति स्वरूप, मातृकाओं के जन्मदाता होने के कारण मातामह, आकाश में विचरने वाले वायुदेव, सर्पमय हार धारण करने वाले, पुलस्त्य नामक मुनि, पुलह नामक ऋषि, कुंभ जन्मा अगस्त्य ऋषि, इसी नाम से प्रसिद्ध मुनि, शक्ति के पुत्र तथा व्यास जी के पिता मुनिवर पराशर, अब आवरण शून्य तथा अवरोध रहित ब्रह्मा जी के पुत्र नील लोहित रुद्र, विस्तृत यश वाले विष्णु स्वरूप, स्वयंभू ब्रह्मा, अकुंठित गति वाले अत्रि नामक ऋषि अथवा त्रिगुणातीत ज्ञान स्वरूप, महायशस्वी विश्वविख्यात वीरों में अग्रगण्य, शूरवीर, प्रलय के समय अत्यंत क्रोध करने वाले, सत्य पराक्रम सच्चे पराक्रमी, सर्पों के आभूषण से श्रृंगार करने वाले, महाकल्प संज्ञक काल स्वरूप वाले, शरणागतों की इच्छा पूर्ण करने के लिए कल्प वृक्ष के समान उदार, चंद्रकलाधारी अलंकार धारण करने या कराने वाले, विचलित न होने वाले, प्रकाशमान पराक्रम में बड़े चढ़े, आयु तथा वाणी के स्वामी, वेगशाली तथा कूदने या तैरने वाले, अग्नि रूप सहायक वाले, निर्लेप, प्रेमी भक्तों के घर पर अतिथि की भांति उपस्थित हो उनका सत्कार ग्रहण करने वाले, इंद्र का मान मर्दन करने वाले, वृक्षों पर या वृक्षों के नीचे आसन लगाने वाले, यश रूपी धन से संपन्न, अग्नि स्वरूप सूर्यचंड से प्रचंड ताप देने वाले, प्रलय काल में विश्व ब्रह्मांड को अपना ग्रास बना लेने वाले, जपने योग्य नाम वाले, बुढ़ापा आदि दोषों का निवारण करने वाले, लोहित वर्ण वाले अग्नि रूप, विशाल अश्व वाले, आकाश की उत्पत्ति के स्थान, सुंदर शरीर वाले, अज्ञान अंधकार नाशक, तपने वाले, ग्रीष्म रूप, बादलों से उपलक्षित वर्षा रूप, सुंदर नेत्रों वाले, त्रिपुर रूप, शत्रु नगरी पर विजय पाने वाले, सुखदायक वायु को प्रकट करने वाले, शरद काल रूप, जिसमें उन अन्न का सुंदर रूप से परिपाक होता है, वह हेमंत काल रूप, सुगंधित मलयानिल से युक्त शिशिर ऋतु रूप, चैत्र वैशाख इन दो मासों से युक्त वसंत रूप, ग्रीष्म ऋतु रूप, भाद्रपद मास रूप, धान आदि के बीजों की प्राप्ति कराने वाला शरद काल। अंगिरा नामक ऋषि तथा उनके पुत्र देवगुरु बृहस्पति, अत्रि कुमार दुर्वासा, निर्मल, संपूर्ण जगत का निर्वाह कराने वाले, पवित्र करने वाले, उत्तम बुद्धि वाले विद्वान, तीनों वेदों के विद्वान अथवा तीनों वेदों के द्वारा प्रतिपादित वृषभ रूप श्रेष्ठ वाहन वाले, मन बुद्धि और अहंकार स्वरूप, आत्मा शरीर रूपी क्षेत्र का पालन करने वाले परमात्मा, जम जमद अग्नि नामक ऋषि रूप, अनंत बल के सागर, अपनी जटा से गंगा जी के जल को टपकाने वाले, विश्वविख्यात गालव मुनि अथवा प्रलय काल में काल अग्नि स्वरूप से जगत को निगल जाने वाले, सौम्य रूप वाले, सर्वश्रेष्ठ श्रेष्ठ यज्ञ रूप, कल्याणदाता, शिलामय लिंग रूप, आकाश कुंद चंद्रमा के समान गौर कांति वाले, दानव शत्रु, शत्रुओं का दमन करने वाले, सुंदर निशाकर रूप, निष्ठकंटक, शरणागत जनों के शोक शल्य को निकाल कर स्वयं धारण करने वाले, चारों वेदों के द्वारा जानने योग्य, चारों पुरुषार्थों की प्राप्ति कराने वाले, चतुष् चतुर्प्रिय, चतुर एवं चतुर पुरुषों के प्रिय, वेद स्वरूप, अक्षर सम, समामन्नाय, शिव सूत्र रूप, तीर्थों के देवता और शिवालय रूप, अनेक रूप वाले विराट रूपधारी, चर और अचर संपूर्ण रूप वाले, न्यायकर्ता और न्यायशील, न्याययुक्त आचरण से प्राप्त होने योग्य निर्मल, सहस्त्रों सिर वाले देवताओं के स्वामी, विपक्षी योद्धाओं के संपूर्ण शस्त्रों को नष्ट कर देने वाले, मुड़े हुए सिर वाले संन्यासी, विविध रूप वाले विक्रमशील दंडधारी, मन और इंद्रियों का दमन करने वाले, गुणों में सबसे श्रेष्ठ पिंगल नेत्र वाले, जीव मात्र के साक्षी, नीलकंठ निरोग, सहस्त्रों भुजाओं से युक्त सबके स्वामी, शरणागत हितैषी, संपूर्ण लोकों को धारण करने वाले, कमल के आसन पर विराजमान, परम प्रकाश स्वरूप, परमा परंपरागत फल की प्राप्ति कराने वाले, अपनी नाभि से कमल को प्रकट करने वाले विष्णु रूप, विराट ब्रह्मांड को गर्भ में धारण करने के कारण महान गर्भ वाले, संपूर्ण जगत को अपने उदर में धारण करने वाले, चतुर, कारण और कार्य के ज्ञाता, अभीष्ट वर देने वाले, वर्णीय अथवा श्रेष्ठ डमरू का गंभीर नाद करने वाले, देवताओं <clears throat> तथा असुरों के गुरुदेव एवं आराध्य, देवताओं तथा असुरों से वंदित, देवता तथा असुर दोनों के बड़े मित्र, देवताओं और असुरों के महान ईश्वर, देवताओं और असुरों के शासक, अलौकिक स्वरूप वाले देवताओं और असुरों के महान आश्रय। देवताओं के लिए भी देवता रूप, चित्त की सीमा से परे विद्यमान, देवादि देव ब्रह्मा जी से रुद्र रूप में उत्पन्न, सत पदार्थों की उत्पत्ति के हेतु असुरों का विनाश करने के लिए व्याघ्र रूप, देवताओं में श्रेष्ठ सूर्य रूप, देवताओं के नायकों में सर्वश्रेष्ठ, संपूर्ण श्रेष्ठ देवताओं के भी शिरोमणि, कल्याणमय शिव तत्व के विचार में तत्पर, अणिमा आदि विभूतियों से संपन्न, कुमार कार्तिकेय के निवास भू श्री शैल नामक पर्वत से प्रेम करने वाले। वज्रधारी इंद्र रूप, शत्रुओं को मार गिराने में जिनकी तलवार कभी असफल नहीं होती, ऐसे शरभ रूप से नरसिंह को धराशायी करने वाले। भगवती उमा के प्रेम की परीक्षा लेने के लिए ब्रह्मचारी रूप से प्रकट, समस्त लोकों में विचर, विचरने वाले, धर्म का आचरण करने वाले, धन के अधिपति कुबेर, नंदी नामक गण, इसी नाम से प्रसिद्ध वृषभ, अंतरहित, दिगंबर रहने का व्रत धारण करने वाले, नित्य शुद्ध। लिंग देह के दृष्टा, देवताओं के अधिपति, योगेश्वर, युग के निर्वाहक, आत्मविचार रूप धर्म में स्थित अथवा सर्वधर्म परायण, स्वर्गलोक में स्थित, स्वर्गलोक में जिनके यश का गान किया जाता है ऐसे सात प्रकार के स्वरों से युक्त ध्वनि वाले। बाणासुर के स्वामी अथवा बाणलिंग नर्मदेश्वर में अधिदेवता रूप से स्थित, बीज के उत्पादक, धर्म के पालक और उत्पादक, मायामय रूपधारी, लोभ रहित, अर्थ सबके प्रयोजन को जानने वाले, कल्याण निकेतन शिव, संपूर्ण प्राणियों के परमेश्वर, शमशानवासी, त्रिनेत्रधारी, धर्म मर्यादा के पालक, अनुपम रूप वाले, अलौकिक एवं सुस्पष्ट प्रकाश से युक्त त्रिनेत्रधारी अथवा त्र्यंबक नामक ज्योतिर्लिंग, नागहार से विभूषित, अंधकासुर का वध करने वाले, दक्ष के यज्ञ का विध्वंस करने वाले, यज्ञमय विष्णु का गला काटने वाले, दोष रहित अविनाशी गुणों से संपन्न दक्ष द्रोही पूषा देवता के दांत तोड़ने वाले, जटा के भार से विभूषित खंडित परशु वाले, साकार एवं निराकार परमात्मा, पाप के स्पर्श से शून्य, काल के प्रभाव से रहित, सबके आधार, श्वेत कांति वाले, सुखदायक एवं तांडव नृत्यकारी, सर्वव्यापी पर ब्रह्मा परमात्मा, भक्तों की अभिलाषा पूर्ण करने वाले परम पवित्र सुंदर कुमार हैं जिनके ऐसे सुंदर नेत्र वाले, सामगान के प्रेमी, क्रूरता रहित, पवित्र कीर्ति वाले, रोग शोक से रहित, मन के समान वेगशाली, तीर्थों के निर्माता, जटाधारी, सबके प्राणेश्वर, प्रलय काल में सबके जीवन का अंत करने वाले, सनातन स्वर्णमय वीर्य वाले, धनदाता, सत्पुरुषों के आश्रय शुभ कर्म करने वाले, सिद्धि स्वरूप, सत्पुरुषों के जन्मदाता, दुष्टों के लिए कंटक रूप, कलाधारी, महाकाल नामक ज्योतिर्लिंग स्वरूप अथवा काल के भी काल होने से महाकाल, सत्यनिष्ठ।
सब लोगों को सौंदर्य प्रदान करने वाले, लोकोत्तर सुख के आश्रय, सोमनाथ रूप से चंद्रमा को जीवन प्रदान करने वाले सर्वशासक शिव, समस्त संसार में अव्यक्त रूप से व्यापक महेश्वर। संपूर्ण लोगों के बंधु एवं रक्षक, उपकार को मानने वाले, उत्तम यश से विभूषित, विनाश रहित अविनाशी, प्रजापति दक्ष का अंत करने वाले, संपूर्ण शस्त्रधारियों में श्रेष्ठ, तेजस्वी और कीर्तिमान, संपूर्ण जगत के लिए अग्रगण्य देवता अथवा जग, जगत को आगे बढ़ाने वाले, अत्यंत सूक्ष्म पवित्र मुस्कान वाले, हर्ष भरे हृदय वाले, जिन पर विजय पाना अत्यंत कठिन है, ऐसे दुर्लभ दुर्लंघे तेजोमय विश्वनाथ, आकार रहित परमात्मा, जल के स्वामी, तुम्बी की वीणा बजाने वाले, संहार के समय महान क्रोध करने वाले, शोक रहित शोक का नाश करने वाले, तीनों लोकों का पालन करने वाले, त्रिभुवन के स्वामी, सबकी शुद्धि करने वाले, इंद्रियों और उनके विषयों से अतीत अव्यक्त लक्षण वाले देवता, स्थूल सूक्ष्म रूप प्रजाओं के पालक, शेष स्वभाव वाले, उत्तम गुणों वाले, सार तत्व स्वाभिमान के धनी, सुख स्वरूप सृष्टिकर्ता ब्रह्मा, प्रजापालक विष्णु, सूर्य स्वरूप, हंस के समान चाल वाले, गरुड़ पक्षी, ब्रह्मा धाता और विधाता नामक देवता स्वरूप, सृष्टिकर्ता, संहारकारी, चार मुख वाले ब्रह्मा, कैलाश के शिखर पर निवास करने वाले, सर्वव्यापी निरंतर गतिशील वायु देवता ब्रह्मा ब्रह्मा प्राणियों का पालन करने वाले, पृथ्वी के स्वामी, श्रेष्ठ योगी, योग विद्या के ज्ञाता योगी, वर देने वाले, ब्राह्मणों के प्रेमी, देवताओं के प्रिय तथा रक्षक, देव तत्व के ज्ञाता, देवताओं का विचार करने वाले, विषम नेत्र वाले, बड़े बड़े नेत्र वाले, धर्म का दान और वृद्धि करने वाले, ममता रहित, अहंकार शून्य, मोह शून्य, उपद्रव या उत्पात से दूर, दर्प का हनन और खंडन करने वाले, स्वाभिमानी, समस्त ऋतुओं को बदलते रहने वाले, सहस्त्रों पर विजय पाने वाले, सहस्त्रों किरणों से प्रकाशमान सूर्य रूप, स्नेह युक्त स्वभाव वाले तथा उदार, भूत भविष्य और वर्तमान के स्वामी, सबकी उत्पत्ति के कारण दुष्टों के ऐश्वर्य का नाश करने वाले, परम पुरुषार्थ रूप प्रयोजन रहित अनंत धन राशि के स्वामी, पराये कार्य को सिद्ध करने की कला के एकमात्र विद्वान, कंटक रहित नित्य सिद्ध आनंद स्वरूप, स्वयं कपट रहित होकर दूसरों के कपट को नष्ट करने वाले, सत्व गुण से युक्त, सत्वनिष्ठ, सत्यकीर्ति वाले, जीवों के प्रति स्नेह के कारण विभिन्न आगमों को प्रकाश में लाने वाले, सुस्थिर गुणों का आदर करने वाले, अनेक रूप होकर अनेक प्रकार के कार्य करने वाले, अत्यंत प्रसन्न, सुंदर मुख वाले, स्थूल भाव से रहित, सुंदर हाथ वाले, मलयानील के समान सुखद, नंदी की पीठ पर सवार होने वाले, उत्तरदायित्व का भार वहन करने में समर्थ, भक्तों के सामने प्रकट होने वाले अथवा ज्ञानियों के सामने नित्य प्रकट, प्रेम बढ़ाने वाले, किसी से परास्त ना होने वाले, संपूर्ण सत्व गुण के आश्रय अथवा समस्त प्राणियों की उत्पत्ति के हेतु गोलोक की प्राप्ति कराने वाले, सत्य स्वरूप धर्ममय वृषभ से वाहन का काम लेने वाले, आधार रहित अपने आप में ही स्थित नित्य सिद्ध पवित्र शरीर वाले, सुयश के धनी। वाराह को मारकर उसके दाढ़ रूपी श्रृंगों को धारण करने के कारण श्रृंगी नाम से प्रसिद्ध शक्तिशाली अद्वितीय नेता, वेदों को प्रकाशित करने वाले, वेद ज्ञान से संपन्न, सबके एकमात्र सहायक, अनेक प्रकार के पदार्थों की सृष्टि करने वाले। श्री वत्सधारी विष्णु के लिए मंगलकारी, शांत एवं मंगल रूप, सर्वत्र समभाव रखने वाले, यश स्वरूप पृथ्वी पर शयन करने वाले, सबको विभूषित करने वाले, कल्याण स्वरूप प्राणियों की सृष्टि करने वाले, भूतों के उत्पादक। कंपित न होने वाले, भक्ति स्वरूप, कालनाशक, नील और लोहित वर्ण वाले, सत्यव्रतधारी एवं महान त्यागी, निरंतर शांत। परोपकारवर्ती एवं अभीष्ट वरदाता, वैराग्यवान, विज्ञानवान, शुभ देने और करने वाले, स्वयं शुभ स्वरूप होने के कारण शुभ नामधारी, याचना रहित, निर्गुण, दृष्टा एवं कृतत्व रहित, स्वर्ण के समान कांतिमान, स्वभावता कल्याणकारी, उदासीन, शत्रुनाशक, विघ्नों का निवारण करने वाले। मोर पंख, कवच और त्रिशूल धारण करने वाले, जटा मुंडमाला और कवच धारण करने वाले, मृत्यु रहित सर्वज्ञों में श्रेष्ठ, तेज पुंज महामणि कौस्तुभादि रूप, असंख्य नाम रूप और गुणों से युक्त होने के कारण किसी के द्वारा मापे ना जाने, ना जा सकने वाले, पराक्रमी एवं पराक्रम के दाता, पराक्रम के ज्ञाता, जानने योग्य दीर्घकाल तक सती के वियोग में अथवा विशेष योग की साधना में संलग्न हुए मन वाले, भूत और भविष्य के ज्ञाता मुनीश्वर रूप, सर्वोत्तम एवं दुर्जय, जिनका दर्शन मनोहर एवं प्रिय लगता है, ऐसे देवताओं के ईश्वर, आश्रयदाता, सर्वस्वरूप, प्रणव रूप तथा सत्पुरुषों के आश्रय। काल जिनका सहायक है, ऐसे काल के भी काल, वासुकी नाग को अपने हाथ में कंगन के समान धारण करने वाले। महाधनुर्धर, पृथ्वीपालक, कलंक शून्य, बंधन रहित, आकाश में मणि के समान प्रकाशमान तथा भक्तों को भवसागर से तारने के लिए नौका रूप सूर्य, कृतकृत्य, सिद्धिदाता और सिद्धि के साधक, सब ओर से माया द्वारा आवृत, स्तुति के योग्य, चौड़ी छाती वाले, बड़ी बड़ी बाह वाले, सबकी उत्पत्ति के स्थान, निर्भय, नर नारायण के प्रेमी अथवा प्रियतम, दोष संपर्क से रहित तथा जगत प्रपंच से अतीत स्वरूप वाले, विशिष्ट अंग वाले प्राणियों के प्राकट्य में हेतु यज्ञ आदि कर्मों में होने वाले अंग वैगुण्य का नाश करने वाले, स्तुति के योग्य, स्तुति के प्रेमी, स्तुति करने वाले, व्यास स्वरूप, अंकुश रहित, स्वतंत्र मोक्ष प्राप्ति के निर्दोष उपाय रूप, विद्याओं के सागर, ब्रह्म ब्रह्मानंद रस के प्रेमी।
शांत बुद्धि वाले, शोभ या नाश से रहित, भक्तों का संग्रह करने वाले, सतत मनोहर, व्याघ्र चरमधारी, ब्रह्मा जी के स्वामी, शकल्य ऋषि रूप, रात्रि के स्वामी चंद्रमा रूप, परमार्थ तत्व का उपदेश देने वाले ज्ञानी गुरु दत्तात्रेय दत्तात्रेय रूप, शरणागतों पर दया करने वाले, उमा सहित भक्ति के ज्ञाता, प्रेम रस प्रदान करने वाले और एक हजार समस्त प्राणियों को सहारा देने वाले। इस प्रकार श्री हरि प्रतिदिन सहस्त्र नामों द्वारा भगवान शिव की स्तुति, सहस्त्र कमलों द्वारा उनका पूजन एवं प्रार्थना किया करते थे। एक दिन भगवान शिव की लीला से एक कमल कम हो जाने पर भगवान विष्णु ने अपना कमलोपम नेत्र ही चढ़ा दिया। इस तरह उनसे पूजित एवं प्रसन्न हो शिव ने उन्हें चक्र दिया और इस प्रकार कहा, हरे, सब प्रकार के अनर्थों की शांति के लिए तुम्हें मेरे स्वरूप का ध्यान करना चाहिए। अनेक अनेक दुखों का नाश करने के लिए सहस्त्र नाम का पाठ करते रहना चाहिए तथा समस्त मनोरथों की सिद्धि के लिए सदा मेरे इस चक्र को प्रयत्न पूर्वक धारण करना चाहिए। ये सभी चक्रों में उत्तम है। दूसरे भी जो लोग प्रतिदिन इस सहस्त्र नाम का पाठ करेंगे और कराएंगे, उन्हें स्वप्न में भी कोई दुख नहीं प्राप्त होगा। राजाओं की ओर से संकट प्राप्त होने पर यदि मनुष्य सांगोपांग विधि पूर्वक इस सहस्त्र नाम स्त्रोत का सौ बार पाठ करे तो निश्चय ही कल्याण का भागी होता है। यह उत्तम स्रोत रोग का नाशक, विद्या और धन देने वाला, संपूर्ण अभीष्ट की प्राप्ति कराने वाला, पुण्यजनक तथा सदा ही शिव भक्ति देने वाला है। जिस फल के उद्देश्य से मनुष्य यहाँ इस श्रेष्ठ स्रोत का पाठ करेंगे उसे निस्संदेह प्राप्त कर लेंगे। जो प्रतिदिन सवेरे उठकर मेरी पूजा के पश्चात मेरे सामने इसका पाठ करता है, सिद्धि उससे दूर नहीं रह सकती। उसे इस लोक में संपूर्ण अभीष्ट को देने वाली सिद्धि पूर्णता प्राप्त होती है और अंत में वह सायुज्य मोक्ष का भागी होता है, इसमें संशय नहीं है। सूत जी कहते हैं, मुनीश्वरों, ऐसा कहकर सर्व देवेश्वर भगवान रुद्र श्री हरि के अंग का स्पर्श किए और उनके देखते देखते वही अंतर्धान हो गए। भगवान विष्णु भी शंकर जी के वचन से तथा उस शुभ चक्र को पा जाने से मनी मन बड़े प्रसन्न हुए। फिर वे प्रतिदिन शंभु के ध्यान पूर्वक इस स्रोत का पाठ करने लगे। उन्होंने अपने भक्तों को भी इसका उपदेश दिया। तुम्हारे प्रश्न के अनुसार मैंने ये प्रसंग सुनाया है, जो श्रोताओं के पाप को हर लेने वाला है। अब और क्या सुनना चाहते हो? ये अध्याय समाप्त हुआ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु।
जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरु जी, आप जी का अनंतम शुक्राना जो आप शिव पुराण अपने सामने बिठाकर पढ़वा रहे हैं और सुनकर उसे लोगों तक, संगत तक पहुंचाने की कृपा कर रहे हैं।